अज़ हम पढ़ेंगे धातु परीचे, हिंदी में हम इसे क्रिया कहते हैं, और इंग्लिश में वर्प्स, इसमें हम पढ़ेंगे क्रिया और पुरुष की परिभाशा, साती धातु, जैसे हम जो भी कार्य करते हैं, उसे हम क्रिया कहते हैं, हमारे द्वारा जो भी कार्य किये जाते हैं जिसे पढ़ना लिखना चलना इत्यादी तो आगे हम देखें क्रिया जिस शब्द से किसी भी कार्य का करना या होना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं जिस शब्द से हमारे द्वारा जो भी कार्य किया जा रहा है वह क्रिया के अंतरगत हैं जैसे मैं लिखती हूँ लिखना क्या है? एक धातू, एक क्रिया, राम पढ़ता है, राम ने कुन सा कारे किया है? पढ़ने का, तो पढ़ना क्रिया है, साथी तुम सभी आते हो, तुम सभी जाते हो, आना और जाना क्रिया, तुमने बोला, तुमने बताया, तुमने किया, ये सारी क्रियाएं हैं, तो जिस शब्द से किसी भी कारे का करना जैसे हमें कोई कारे करना है तो उसके लिए कोई भी कारे बुला जाता है आप पढ़ो आप लिखो आप चलो आप जाओ आप आना आप मताना है ना यह सारे जो शब्द बोले जाते हैं यह सब क्रिया है जिससे कि हम कारे करते हैं वो क् संस्कृत में धातु की रूप में प्रयोग करते हैं जैसे पठ के लिए पढ़ना लिखने के लिए लिख चलने के लिए चल इस प्रकार से जैसे देखे लिखना करना बोलना आदी भाशा में इन क्रियाओं का ज्यान कराने वाले शब्द हिंदी भाशा में हम समझ गए कि जो भी हमारे द्वारा कार्य किया जाता है उसे हम क्रिया कहते हैं चलना पढ़ना लिखना जो भी है लेकिन संस्कृत भाशा में हम इसे कैसे जानेंगे धातु रूप के माध्यम से यदि आपको कहा जा रहा है पढ़ना तो आप इसके लिए कौन सी धातु यूज़ करेंगे प कराने वाले शब्द को धातु कहा जाता है तथा इनके विभिन प्रयोगों को धातु रूप कहा जाता है यदि हम पूरा प्रयोग करते हैं तीनों वचन में तीनों पुरुष में तो वो पूरा चार्ट जब बनता है तो वो क्या कहलाता है धातु रूप जैसे उधारन दे लिखता हूँ, मैंने लिखा like this, आगी देखते हैं, तीनों वचनों में धातू के रूप अलग-अलग होते हैं, तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्वी वचन, बहु वचन, है न, तीनों ही वचन में हम धातू अलग-अलग यूज़ करते हैं, लिंग परिवर्तन से धातू र अलग-अलग होते हैं, पूरलिंग, स्त्रिलिंग और नपुसकलिंग, ये भी हम आगे पढ़ेंगे, किस प्रकार से आपको इसका चार्ट बनाना है, आगे देखते हैं, एक ही धातू का काल तथा करता के अनुसार विविद्ध प्रकार के उपयोग किये जाते हैं, जैसे एक ह धातू का काल है, काल अर्थात, समय तथा करता के अनुसार विविद्ध प्रकार के उपयोग किये जा सकते हैं, जैसे हम करता लेंगे वेसी ही हमारी क्रिया होगी, तिकते हम आगे, पुरुष, शब्द के जिस रूप से कहने वाले, सुनने वाले, या जिसके विशे में की जाए, या उसका बोध हो, उसे हम पुरुष कहते हैं, शब्द के जिस रूप से, यने की कोई भी शब्द, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, पुरुष से ये मतलब है या पर, इसका मतलब क्या है पुरुष का, प्रथम पुरुष, मध्यम की दातुरूप और उसके सेंटेंस बनाते हैं उसी पर यहां पर बताया गया है शब्द के जिस रूप से कहने वाला कौन सा पुरुश है सुनने वाला कौन सा पुरुश है या जिसके बारे में बात की जा रही है वो कौन सा पुरुश है उसे हम पुरुश कहते हैं पुरुश में बात हो उसे हम प्रथम पुरुष कहते हैं जिस भी संग्या शब्द के बारे में बात की जा रही है उसके लिए हम प्रथम पुरुष का प्रयोग करते हैं तो देखिए प्रथम पुरुष में हम अलग-अलग लिंग के रुप में शब्दों का प्रयोग करते हैं ये मैंने आपको पहले ही बताया है कि जब भी हम करता का प्रयोग प्रथम पुरुश में करेंगे तो तीनों ही लिंग अलग-अलग होते हैं पुर्लिंग में अलग होता है नपुसक लिंग में अलग करता है और इस्त्री लिंग में अलग है इसी के साथ मध्यम और उत्तम में सेम धातुरू चलती है कोई उसमें बदलाव करता में बदलाव नहीं आता है तो देखिए एकवचन में आता है पुर्लिंग में सह, द्वीवचन, तोव और बहुचन, ते सह, तोव, ते इसका हिंदी अर्थे वह, वेदो, वेसब ठीके, स्ट्रिलिंग में हम वह के लिए यूज़ क्या करेंगे सा, और वेदोनों के लिए ते, वेसब के लिए ताह सा, ते, ताह यदि हमने कहा वह सीता है तो वह के लिए हम क्या यूज़ करेंगे स्ट्रिलिंग में सा और हमने कहा वह राम है तो राम क्या है पुर्लिंग तो हम यूज़ करेंगे सह उसी प्रकार वे दोनों बालिकाएं हैं तो ते बालिकाएं वे दोनों बालक हैं तव बालकोव तव शब्दा आएगा वे दोनों के लिए हम चार्ट में देख रहे हैं उसी प्रकार वे सब के लिए आएगा ताह वे सब बालिकाए हैं तो ताह बालिकाः उसी प्रकार पुर्लिंग में आएगा वे सब बालक है तो ते बालकाः आगे देखते हैं नपुसक लिंग में तत तानी तत मिंस वह ते वेदोनों तानी वेशब इसी के साथ हम आगे देखते हैं मध्यम और उत्तम पुरुष मध्यम पुरुष में आता है सुनने वाला अर्थार श्रोता जो सुनने वाला है जो सुन रहा है उसे हम मध्यम पुरुष में लेते हैं जैसे त्वम, यूवाम, यूयम त्वम मेंस तुम, यूवाम, तुम दोनों, यूयम, तुम सब इसमें मध्यम पुरुष में पुरुलिंग और इस त्री लिंग में त्वम, यूवाम, यूयम एक ही करता चलेंगे सब में प्रतम पुरुष्क में अलग-अलग करता थे तीनो लिंग में लेकिन इसमें हम किसी भी लिंग में त्वम को ले सकते हैं युवाम को ले सकते हैं उसी प्रकारुत्तम पुरुष्क देखिए बोलने वाला जो वक्ता है जिसे हम वक्ता कहते उसका आर्थे बोलने वाला है अहम यने में आवाम हम दोनों और वयम मिंस हम सब तो अहम आवाम वयम कितने करता पड़े हमने देखिए हम ये तीन अलग-अलग करता है इस्त्रिलिंग, पूर्लिंग और नपुसक मिलिंग में लेकिन हम वचन के अनुसार एक वचन, दुई वचन, बहु वचन में एक, दो और तीन पड़ेंगे इने सहतो उते, तीन हुए ये साते ताह, वन टू त्री में ही आएगा ये उसी प्रकार मध्यम पुरुष के करता हो गया चार, त्वम, युवम 5, युवम 6, अहम 7, आवम 8 और वयम 9 नो करता है, तो उसी प्रकार धातु रूप भी नो होती है जिस करता को हम ले रहे हैं, जिस नंबर से हमने करता लिया है उसी नंबर की हम क्रिया का प्रयोग करते हैं आगे देखते हैं, धातु रूप को पढ़ते हैं देखिए पिच्चर में, बालक बुक पढ़ रहा है तो पढ़ने के लिए कौन सी धातु यूज़ करेंगे आपको क्रिया समझ में आ रही है, बालक बुक पढ़ रहा है किताब पढ़ रहा है, पढ़ना एक क्रिया है, लेकिन संस्कृत में हम केसे जानेंगे, इन क्रियाओं का बोध कराने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, धातू, जस्ट अभी हमने डेफिनेशन पढ़िए, तो क्रियाओं का बोध कौन करा रहा है, पिच्चर के माध्यम से हमें पता चल रहा है, या सैंडेंस के माध्यम से हम जानेंगे, तो पढ़ना एक क्रिया है, लेकिन संस्कृत में हम यूज़ करेंगे, पट, और इसके रूप चलते हैं, पठती में, उसी प्रकार आगे देखिए, एक बालत चल रहा है, चलना भी क्रिया है, और संस्कृत में हम रूप चलेंगे लिखती इसकी धातु है लिख आगे देखते हैं हम पिच्चर में एक बाली का नमशकार कर रही है उसके लिए हम धातु यूज़ करेंगे नम और उसके रूप चलेंगे नमती नमतह नमंती उसी प्रकार हम नो करता में उसको लिखेंगे आगे देखिए एक वर्प आली का खेल रही है तो खेलना एक क्रिया है उसके लिए हम धातू यूज़ करेंगे क्रीड धातू क्रीड का अर्थे खेलना और उसके रूप चलाएंगे हम इस प्रकार्य धातु रूप कम्प्लीट होता है आगे देखते हैं एक सैनिक है जो देश की रक्षा के लिए खड़ा है तो रक्षा करना रक्ष इसकी धातु है और रक्षती इसके रूप चलेंगे